जय श्री कृष्ण, राधे राधे। आज सुबह ही मैं ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि आज की ये जो वीडियो है ना, ये वीडियो नहीं है। आप समझ लीजिए, मुझे नहीं पता, मैं बार बार बोलती हूँ। ये लीलाएँ प्रभु जो दिखा रहे हैं वो लीलाएँ नहीं हैं। मैं कैसे बताऊँ आपको, ये साक्षात प्रभु हैं जो इंसान को इस दुनिया की गंदगी से, मोह माया से सबको बाहर निकालना चाहते हैं। और ये जो उनकी लीलाएँ या उनके द्वारा कही हुई जो बातें हैं वो इतनी गुण हैं कि जिसने समझ लिया वो भव सागर से पार हो जाएगा, मोक्ष के उसके द्वार खुल जाएंगे। मैं आज जो बता रही हूँ आपको, ये इतना इतना गहरा ज्ञान शायद पता सबको है, समझते सब हैं, लेकिन फिर भी उस माया से कोई नहीं निकल पा रहा है। एक भी व्यक्ति उससे दूर नहीं हो पा रहा है। और जब दूर नहीं हो पा रहे हैं और हम शिकायतों पे शिकायत प्रभु से कर रहे हैं। आज मैं आपको लीला बताने से पहले दो तीन चीज़ें बताऊंगी, क्योंकि जब तक ये चीज़ें आप नहीं समझेंगे आपको लीला का गुण तत्व भी समझ नहीं आएगा। हमको मोह है अपने पुत्र, अपनी पुत्री, अपने पति, अपने भाई बंधु, आपके सगे संबंधी, धन दौलत, बंगला गाड़ी और न जाने क्या क्या क्या। हमको लगता है जो चीज़ हमारे जीवन में आई है वो जीवन पर्यंत हमारी ही रहेगी, चाहे वो आपके पुत्र हों, आपकी पुत्री हो, आपकी दौलत हो, आपका घर हो, आपका बंगला गाड़ी, आपके माता पिता सब। लेकिन सत्य ये नहीं है। सत्य सिर्फ दो हैं, एक जन्म सत्य है, एक मृत्यु सत्य है। बीच में जो चल रहा है वो एक नाटक है। इस चीज़ को अगर समझ गए तो जीवन का फल और जीवन को जीना आसान हो जाएगा और आप इस भवसागर से बहुत आसानी से पार हो जाएंगे। हमको भी समझने में वक्त लगा। आज इस लीला का तत्व प्रभु ने न जाने कितने लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की है। जो समझ जाएगा उसको बहुत कुछ मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा समझ लीजिए। और जिसको समझ नहीं आया तो कितना भी आप जो है पत्थर मार लीजिए, समझा लीजिए, आप बड़े बड़े अभिन्न चीज़ें दिखा दीजिए, उसको वो भी समझ नहीं आएगा।
और ये बात प्रभु ने स्वयं कही कि ये सविस्तार लोगों को समझनी चाहिए और समझाओ। और उसी के कारण ये सविस्तार मैं आपको समझाने की पूर्ण कोशिश कर रही हूँ। इस जीवन में आने के बाद कोई आपका नहीं है, इस बात को दिलो दिमाग से निकाल लो। जिसका साथ आपके जीवन में जितना लिखा है उतना ही साथ आपको मिलेगा। और आप अगर सोचते हैं कि आप किसी भी चीज़ को बहुत समय तक अपने पास बंदी बनाकर, प्रेम का बंदी बनाकर या किसी चीज़ से आप गहरा करके उसको रख लोगे तो ये आपकी भूल है। क्योंकि हर चीज़ क्या, जो भी चीज़ आपके जीवन में आई है उसका एक समय है और वो उतने समय तक ही आपको सुख प्रदान करेगी। याद रखिएगा। अब इसमें हम सब इस माया के कारण जो सबसे बड़ी पूर्ण चीज़ है, जो सबसे बड़ी माया है, उसकी चाबी को भूल गए हैं। हम उसको याद नहीं करते। अब वो लीला मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि इस लीला को आज प्रभु ने दिखाया। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी, जब ये लीलाएँ बताई जाती है तो ये भी हम जितनी भी लीलाएँ सुन रहे हैं, उन लीलाओं में जो पात्र होते हैं वो एक सेविका होती है, ठीक है। सेविका सोना भी है, सेविका मैं भी हूँ, सेविका मेरी बेटी भी है, और आप भी सेविका और सेवक हैं। हम सब प्रभु के सेवक सेविकाएँ हैं। किस किस रूप में हम उनको मान रहे हैं वो हमारे ऊपर है। तो ये जो नाम का संबोधन होता है इन लीलाओं में, उन संबोधन को भी अब समाप्त करके हम सेवक सेविका का नाम ही संबोधन में लाएंगे, क्योंकि ये लीलाएं सिर्फ एक व्यक्ति के लिए या पर्सनल है, ठीक है, उन पर्सनल में भी प्रभु ने न जाने अनगिनत लाखों करोड़ों लोगों के लिए हैं वो ज्ञान भी। और अगर मैं इन ज्ञान को या उनकी कही हुई इन बातों को आप तक पहुंचा रही हूँ तो इसमें भी मैं अब वो संबोधन अलग से हटा रही हूँ, ठीक है जी। मैया शब्द का संबोधन सेविका संबोधन रहेगा, क्योंकि ये भी गुण प्रभु ने ही दिया है और क्यों ये भाव विचार प्रभु ने डाले हैं, तो मैं ये सब आपके सामने आप समक्ष जो है पेश कर रही हूँ। अब देख लीजिए आप। तो आज की लीला इस प्रकार है। हमारे घर पे एक संदेश वाहक आते हैं जो हमेशा संदेश देने के लिए आते हैं, और संदेश देने के समय पे वो जो उनकी सेविका है उनको आवाज़ लगाते हैं और सेविका से कहते हैं, अब सेविका इस समय पे कौन है? सोना, ठीक है। आवाज़ लगाते हैं और कहते हैं कि प्रभु जो हैं चार पाँच दिन नहीं आएँगे, तो आप जो है घर पे रहिएगा और ये कुछ पैसे दिए हैं बिहारी जी ने, ये मैया को दे देना, उन्होंने कहा है। तो सेविका कहती हैं कि अरे क्यों प्रभु क्यों नहीं आएँगे? मैं प्रभु के बिना कैसे रहूँगी इतने दिन? मैं नहीं रह सकती हूँ, प्लीज़ आप मुझे लेके चलो, मुझे आपके साथ चलना है। तो सेवक कहते हैं कि देखो, मैं प्रभु का सेवक हूँ और मैं संदेशवाहक हूँ, मेरा काम सिर्फ इतना ही है, उन्होंने जो कहा है वो मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ। आप ये पैसे रख लीजिए, ये ये मैया को दे देना और आप जो है कुछ दिन तक के लिए वृंदावन मत आना। लेकिन सेविका मानती नहीं है और सेविका कहती है नहीं, मुझे तो जाना है, आप मुझे लेके चलो, आप जिस गाड़ी से आए हो उससे ही ले चलो। तो सेवक कहते हैं ठीक है, मैं प्रभु को, को ना फ़ोन लगा लेता हूँ, तो मैं उनसे बात करके पूछता हूँ। तभी वो संदेशवाहक सेवक जो है वो कॉल करते हैं। जैसे ही वो कॉल लगाते हैं, सेविका उनके हाथ से उस फ़ोन को छीन लेती हैं और कहने लगती हैं कि कान्हा जी आप कैसे जा रहे हो मुझे छोड़ के, मैं आपके बिना कैसे रहूँगी, मैं आपके बिना इतने दिन नहीं रह सकती हूँ, मुझे आपके पास आना है, आप मुझे लेके चलो जहाँ भी चल रहे हो। तो कान्हा जी कहते हैं ठीक है, तुम मेरे संदेशवाहक के साथ आ जाओ। और सोना देखो आदत हो गई है, तो सेविका जो है साथ में जाने के लिए तैयार हो गई हैं और वो साथ में जा रही हैं। जैसे ही सेविका कान्हा जी के मंदिर में पहुंचती हैं, वहाँ पे कान्हा जी पैकिंग कर रहे हैं और ये बात देखकर सेविका बहुत परेशान हो जाती है और वो कहती है आप चले जाओगे कान्हा जी तो इस मंदिर में अब कौन रहेगा, चार दिन तो मंदिर पूरा खाली हो जाएगा, आपके बिना कैसे मन लगेगा। कान्हा जी आप जहाँ भी जा रहे हो ना मुझे लेके चलो, साथ में लेके चलो। तो कान्हा जी कहते हैं ठीक है, मैं तुम्हें साथ में लेके चलता हूँ, आज ना मैं किसी से मिलने जा रहा हूँ। तो कान्हा जी से बोलते हैं और तुम्हें भी चलो आज मैं उनसे मिलवा देता हूँ। तो तभी सेविका कहती है कि आप किससे मिलने जा रहे हो, मुझे बता दो। तो कान्हा जी कह रहे हैं मैं अपनी दोस्त माया से मिलने जा रहा हूँ।
तो सेविका कहती है, मुझे भी मिलना है आपकी माया से। तो कान्हा जी बोले, ठीक है ठीक है, चलो मेरे साथ। और तभी दोनों निकल जाते हैं। चलते चलते एक जंगल पड़ता है। अब इस बीच में दौरान में कान्हा जी ने अपनी प्रिय सेविका को ये बात भुला दी है कि वो माया से मिलने जा रहे हैं। उसके दिलो दिमाग से इस बात को निकाल दिया है। और जंगल को पार होते ही एक नदी नज़र आती है और उस नदी में कान्हा जी सुन आ, सेविका से कहते हैं कि जाओ और तुम इसमें स्नान कर लो। तो सेविका कान्हा जी से कहती है, कान्हा जी मैं इसमें स्नान कर लूँ? तो कान्हा जी बोलते हैं हाँ तुम स्नान कर लो। तभी सेविका अपने जो वस्त्र पहने होते हैं उन्हीं वस्त्रों को पहनकर स्नान करने के लिए नदी में कूद जाती है। और जैसे ही वो नदी में कूदती है, उस नदी में जो वो देखती है उस दृश्य को ध्यान से सुनिएगा। उस दृश्य, उस नदी में इतनी भीड़ है, इतनी भीड़ है कि उसमें असंख्य असंख्य व्यक्तित्व हैं, असंख्य लोग बह रहे हैं, लेकिन वो बहते बहते ही कोई ना कोई कार्य कर रहे हैं। उसमें से ये सेविका भी काम कर रही है। इसने ब्लैक कोट पैंट पहने हैं, ये वहाँ पर गलत गलत कार्य कर रही है, पैसे गिन रही है, शराब है, मतलब मैं कैसे बताऊँ, जितनी भी क्रियाएँ हैं वो बहुत गलत काम कर कर रही है। और वही नहीं, इतने लोग मार काट है, खून खराबी, शराब, जुआ, उसके खुद के माता पिता, खुद के बहुत से रिलेटिव्स उसको नज़र आ रहे हैं। चारों तरफ जो है इतना बुरा हाल है उस नदी में अंदर। वो नदी बहती चली जा रही है, बहने के साथ बहुत पैसा, बहुत धन दौलत, बंगला, गाड़ी सब है सेविका के पास, सब हो गया है। और बहते बहते धीरे धीरे उसकी उम्र भी बढ़ती जा रही है। और आज उसकी उम्र कितनी हो गई है, उसने कई बार प्रभु को याद किया, कान्हा जी कान्हा जी, लेकिन वो उस माया में फिर भी कान्हा जी तक उसकी आवाज़ नहीं पहुंच पाई। अब उसका अंतिम समय आ गया है, जब वो बहुत बुजुर्ग हो गई है। उस माया में बहते बहते उसने खूब धन दौलत कमाई है, चारों तरफ चीख पुकार, यही सब हो रहा है। लेकिन सेविका अब अंतिम मोड़ पर आने के बाद बुजुर्ग हो गई है और बुजुर्ग होते होते अब वो यमलोक के द्वार पर पहुंच गई है।
और वहाँ पर एक यमलोक में एक दैत्य खड़े हैं और वो कहते, कहाँ से आई हो तुम? वो कहती है कि मैं माया नगरी से आई हूँ। तो वो कह रहे कि तुम्हारा जीवन मतलब अब सज़ा देने की बारी आ गई है उसकी और बहुत नर्क यातनाएँ भोग कर वो जब यमलोक से जैसे ही बोलती है तो अंतिम समय वो बोलती है, हे कान्हा जी, अब तो मुझे बचा लो, हे कान्हा जी, अब तो मुझे बचा लो। तभी तुरंत वहाँ से सब चीज़ गायब हो जाती है और सेविका कान्हा जी के समक्ष खड़ी होती है। तभी कान्हा जी कहते हैं, घूम आई माया में, डुबकी लगा ली माया में। तो सोना कहती है, मुझे आदत है सेविका ना बोलने की तो नाम का भी होना ज़रूरी है, लेकिन जो आदेश है हम उसी के अनुसार काम करेंगे। तो सेविका कहती है कि प्रभु, आपने मुझे इतने समय में क्यों याद किया? तो प्रभु कहते हैं, जब कोई माया में डुबकी लगा लेता है तो मैं उसका साथ नहीं देता हूँ। वो माया के अधीन हो जाता है और माया ही उसको बहा कर ले जाती है और तब उसका जीवन इन चीज़ों में, इन कठिनाइयों में, इन परेशानियों में बंधा रहता है। इसलिए माया में बंधे हुए लोगों के लिए मैं कुछ नहीं करता और उनका अंतिम समय इतना बुरा होता है कि वो खुद नहीं जानकर भी समझ नहीं पाते हैं। लेकिन जब कोई मेरे नाम का सहारा लेता है तो मैं उसको बचा लेता हूँ। तो हे मेरे प्यारे मित्रों, जैसे ही सेविका कान्हा जी के साथ चलने लगती है तो कान्हा जी फिर सोना को पैसे देते हैं सेविका के हाथ में और कहते हैं, ये लो, ये पैसे लो और ये मैया को दे देना। तो सेविका कहती है, नहीं नहीं कान्हा जी, मैं ये पैसे अब नहीं लूँगी, ये तो माया है ना, अगर मैं लूँगी तो ये मुझे भस्म कर देगी। तो कान्हा जी कहते हैं, देखो, ये वो माया है जिसको मैं हाथ लगाता हूँ और ये उतनी ही काम करती है जितना मैं इससे कहता हूँ। ये भस्म नहीं करेगी, इसलिए ये पैसे तुम मैया को दे देना। और इस प्रकार ये लीला समाप्त होती है। अब आप सबको शायद आपके प्रश्नों के उत्तर मिल गए होंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर हर चीज़ माया है, सब कुछ माया है। जिसने एक बार प्रभु को पकड़ लिया है, वो प्रभु का छोर अगर छोड़ना भी चाहे तो प्रभु पहले उसे एक बार, दो बार, तीन बार उसको रोकते हैं कि देखो, गलत चीज़ में मत जाना, इस माया के बंधन में बंधने की कोशिश मत करना।
और जो नहीं सुनता है, वो माया में फंसकर ऐसे ही अपना जीवन बहते हुए अपने पूरे जीवन को मार काट गंदगी में बिताते चला जाता है और उसका अंतिम समय भी बहुत बुरा होता है। इसलिए प्रभु का निरंतर जप करना चाहिए और प्रभु ने उस जप का नाम भी दिया है जो मैं आप सबको बता रही हूँ। जो प्रभु निरंतर राधे राधे का रटन करेगा, जो निरंतर निरंतर अपने जीवन में राधे नाम को स्मरण करेगा, उसका साथ प्रभु कभी नहीं छोड़ेंगे। तो हे मित्रों, आप सभी प्रभु का नाम का जप ज़रूर करें। किसी भी प्रकार की माया में फंसने की कोशिश न कीजिए, क्योंकि यहाँ कोई आपका सगा नहीं है। मेरे स्वयं के बच्चे भी मेरे नहीं हैं, लेकिन मेरे कुछ कर्तव्य हैं, उनको पूर्ण करना मेरा कर्तव्य है। जैसे ही वो थोड़े बड़े हो जाएँगे, उनका जीवन चक्र वो स्वयं के कर्मों से बनाएँगे। ना मैं कुछ कर सकती हूँ, ना कोई मेरा सगा संबंधी। वैसे ही आप भी अपने पुत्र पुत्रियों के लिए भी एक निश्चित समय तक जितनी अवधि प्रभु ने दी है, उतने समय तक ही आप अपने जानने वाले, अपने सगे संबंधी, अपने बच्चों के लिए कर पाएँगे। एक समय के बाद उनके खुद के कर्म, कार्य काम करेंगे। उनके द्वारा किए हुए कर्म, आपने जैसे संस्कार अपने बच्चों को दिए होंगे, उसके अनुसार उनके कर्म होंगे। साथ ही उनके पिछले या पूर्व जन्मों के कर्म भी। अगर इस जन्म में हम किसी बच्चे के कारण दुखी हैं तो ये भी हमारे पूर्व जन्म के कुछ दुख है। और इन सब दुखों को निवारण करने के लिए, सिर्फ मांगने के लिए नहीं, प्रभु को प्राप्त करने के लिए, और प्रभु को प्राप्त करना ही सबसे बड़ा धर्म बन जाता है। इस मोह माया को उतना जियो जितने की ज़रूरत है, जितना प्रभु ने दिया है उसमें प्रभु का आशीर्वाद है। इस घर में मैं पहले भी बता चुकी हूँ आज और आज अब फिर बता रही हूँ, इस घर की रोटी, इस घर का अन्न, इस घर में जो भी है वो प्रभु का दिया हुआ आशीर्वाद ही हम खाते हैं, पहनते हैं, जो भी हम कार्य करते हैं। यकीन मानिएगा, मैं इससे बड़ा संक्षिप्त और नहीं बता सकती। उतना ही हमारे पास है जितने की हमें वास्तविकता में ज़रूरत है। तिजोरी में रखने के लिए एक रुपया भी नहीं। यकीन मानिएगा, सत्य यही है। और इस सत्य को मैं लाखों बार बता चुकी हूँ।
और मैं अपने आप को इतना भाग्यशाली समझती हूँ कि प्रभु का हाथ इस घर पर है और आज आप सब इतने श्रोतागण जो इस लीला को सुन रहे हैं तो समझ जाइए जो इनको सुन रहे हैं, उन पर भी प्रभु का हाथ आ गया है। तो प्रभु जितना आपको दे, उनका प्रसाद समझकर अपने जीवन का यापन करो। किसी मोहमाया में फंसकर उनका नाम रटन बंद मत करो, उनका नाम जप बंद मत करो। इस मोहा मोह माया से तरना है, प्रभु को जपो, निरंतर उनको प्रेम करो। ये लीलाएँ कब तक हैं, इस बात की भी आप परवाह मत करो। जितना ज्ञान प्रभु ने, क्योंकि हर लीला मैं आप तक नहीं पहुंचा पाती हूँ, उसके कुछ कारण है जो प्रभु नहीं चाहते कि वो अभी सब तक जाएँ। हो सकता है एक दिन ऐसा हो कि जब प्रभु कहेंगे कि अब पूर्ण ज्ञान आ गया, अब ऐसा करो, इस इस, इन बातों को ही सब तक पहुंचा दो। तो जो बातें बची हैं वो मैं उस समय पहुंचाऊंगी जब पूर्ण हो जाएंगी सारी चीज़ें। मैं नहीं जानती हूँ, सब ये प्रभु की माया है, ये जो प्रभु करवा रहे हैं वो मैं कर रही हूँ। तो खूब सारा प्रेम, आपके सवालों के जवाब, हम सब प्रभु की सेवक सेविकाएं हैं। इससे बढ़कर हमने जो भी प्रभु से रिश्ते बनाए हैं, उन रिश्तों को प्रथम रखकर उससे भी प्रथम हमको सेवक सेविका का रूप धारण करना है प्रभु के लिए। उनको इतना प्रेम करो, अपनी हर गलती के लिए क्षमा मांगते हुए, इस जीवन की मोह माया से दूर होते हुए प्रभु की शरण में जाओ और प्रभु से खूब प्रेम करो। राधे राधे।